अरे भाई ये कचरा क्यों ठा रहो? भाई कसरत कर रहा हूँ ये कैसी कसरत है? ये प्लॉगिंग बोलते हैं इसको रनिंग करते वे एक उड़ा उठाता हूँ तो वक आउट भी हो गया भाई ये तो बहुत ही सही है चलो मैं भी करता हूँ तुमारे साथ चलो ये एक चीज हमेशा दिखती थी वो था कत्रा और ट्रैश और वो देखकर मुझे बहुत बुरा लगता था कहीं बार तो रिपू दमन ने डिसाइड किया कि वो जॉगिंग करते वक अपने सामने आने वाले कचरे को कलेक्ट करेंगे और उसको सही जगह डिस्पोस करेंगे तो अब मैं कत्रा रोज उठाने लगा सुबह उठता रंटिंग करता और कत्रा उठाता उसमें तो मुझे पता भी था कि प्लॉगिंग नाम का कोई शब्द भी है तो मेरे लिए running करते वे कच्रा उठाना एक स्वा वर्क आउट हो गया था पर रिपुदमन की जर्णी इतनी आसान नहीं थी बिकस कुछ भी नया करने पे लोग कुछ नकुछ तो बोलते ही हैं और रिपुदमन ने ऐसा बहुत कुछ सुना तो इनिशली लोग मुझे कहते थे ये तो कच्रे वाले का काम है सरकार करेंगे, कच्रे वाले करेंगे, तू क्यों कर रहा है लोगों ने तो ये तक कह दिया कि मैं ड्रामा कर रहा हूँ पर रिपुदमन का जवाब एकदम सिंपल और क्लियर था तो मैं उनसे कहता था कि जब आप कच्रे फैंकने वाले को कुछ नहीं बोलते तो जो साफ कर रहा है उसको क्यों बोल रहे हो और ऐसी नेगिटिव बातों को और लोगों को इग्नोर करते हुए रिपुदमन अपना काम करते गए पर अभी भी एक प्रॉब्लम तो थी तो मेरे अखेले के करने से इंपक्ट तो पड़ रहा था बट वो शायद मेरे तक लिमिटेट था पर एक बड़ा इंपक्ट क्रियेट करने के लिए प्लॉगिंग को एक्स्पैंड करना जरूरी था तो रिपुदमन ने प्लॉगिंग के बारे में उनलाइन पोस्ट करना स्टाट कर दिया जिससे थोड़े ही सही पर लोग उनसे जुड़ने लगे रिपुदमन काम तो इंडिया में कर रहे थे पर उनको पहला रिकगनिशन मिला इंटरनेशनल मीडिया से तो 2018 के शुरुआत की बात है मुझे एक दिन अमेरिकन न्यूस से एक रिक्वेस्ट आई कि हम आपकी स्टोरी को फीचर करना आते हैं और उसके बाद अमेरिकन रीडियो ने भी मेरी स्टोरी को कावर किया तब उसके बाद अवेरनेस आई और बहुत जादा लोगों ने जुड़ना स्ट किया और उनको ये पता लगा कि इंडिया में फ्लॉगिंग की शुरुवात मैंने की है और यहां से लोगों का नजरिया बदल गया क्योंकि जो लोग रिपुदमन को कहते थे पचरा उठा रहा है वही लोग रिपुदमन के साथ उनकी फ्लॉगिंग एप्टिविटी में जुड़ने लगे तब रिपुदमन को लगा कि उनको एक नेशन वाइड कैम्पेइन करना चाहिए और उसके बार एक नई उर्जा के साथ मैंने एक नेशन वाइड कैम्पेइन स्टार्ट किया जब मन की बात में रिपुदमन को कवर किया गया तो इंडिया के हर कोने में हर सिटी में प्लॉगिंग एक्टिविटी स्टार्ट हो गई अब लोगों को समझ में आ गया था कि देश की सफाई कचरे वाले नहीं सफाई वाले करते हैं जो भी हम वेस्ट एकटा करते हैं जेनरली हम रीसाइकलर्स को दे रहते हैं तांकि वो जारत से जाधा रीसाइकल हो सके और बाकी बात रही प्लास्टिक की कंजंप्शन को कम करने के लिए तो उसके लिए हम एक कॉंसेट लेकर आए हैं प्लास्टिक उपवास जहां पे हम लोगों को इंकरेज करते हैं कि अपनी लाइफ से एक सिंगल यूज आइटम कोई भी single use item आप अपनी life से खतम कर दो इस सब को देखते हुए Indian government ने रिपु दमन को और भी जादा support किया तो गांधी जी के शब्दों को लेकर Everyone needs to be their own scavenger इस मुहीम के मैंने शुरुआत की 2016 में और October 2, 2019 में जब government of India ने मिलकर हमार साथ पहला fit India plogging ground रखा जहां पे 40,000,000 लोगों ने all over India participate किया तो मुझे ऐसा लगा कि शायद life has come a full circle for me और तब से लेके आज तक रिपु दमन और उनकी team plogging कर रहे हैं इस मुहीम को देश के हर कोने तक लेकर जाना है तो अगले 24 महीने में हम चाहते हैं कि देश में 770 districts हैं हर एक district में at least एक ऐसी plogging या litter free community हो जो actively locals के साथ मिलकर काम कर सके हैं क्योंकि मैं एक catalyst हूँ, I am not a change maker Every local in their city can be the plog man or plog woman of their city and actually make their city litter free तो अगर आपको भी रिपु दमन की story ने inspire किया है और आपको लगा कि आपको भी रिपु दमन को support करना चाहिए आप उन्हें Instagram या Twitter पे follow कर सकते हैं तो मैं चाहता हूँ कि जो मेरा एक सपना है जो हर एक भारतिये का 140 करोर भारतियों का सपना होना चाहिए कुडा मुख भारत litter free India I want to make that a reality within my lifetime that's my ultimate goal रिपु दमन की एक छोटी सी activity ने आज कई सारे nationwide campaign स्टार्ट कर दिये हैं इसलिए कहते हैं कोई भी काम छोटा नहीं होता बस करने का जज़बा होना चाहिए that's it for this video see you next week